Hey guys welcome back to my YouTube channel. तो आज हम Apotheosis सीरीज़ को फिर से कंटिन्यू करने जा रहे हैं। तो जैसे कि हमने प्रीवियस एपिसोड में देखा था, इन बोल रही होती है जितने पावरफुल लोग होते हैं अदर शोर के, वो पूरे तरीके से अपने अदर शोर टोकन को यूज़ नहीं कर पाते हैं। जब तक किसी का अदर शोर टोकन पूरी तरीके से जल नहीं जाता है तो ये पॉसिबल है कि वो फुल पावर को यूज़ कर सकते हैं टोकन की। तो एपिसोड नंबर सिक्स हंड्रेड सेवन की स्टार्टिंग होती है। इन बोल रही होती है, अगर तुम इस तरीके के सुप्रीम स्वॉर्ड मैनुअल को कल्टीवेट कर पाओगे तो तुम्हारे पास चांस है तुम अपनी स्ट्रेंथ को डबल कर सकते हो, पर ये बुरी बात है, कुछ ज़्यादा एक्सपेंसिव है। लुसंग सोच रहा होता है, मैं अभी भी काम कर रहा हूँ अदर शोर टोकन के फ्यूजन पे, तो अभी के लिए इसे मैं स्किप कर देता हूँ। लूजंग ऐसे नेक्स्ट मैनुअल के ऊपर जाता है। उसकी डिस्क्रिप्शन ये होती है कि उसका नाम incomplete merging Dao energy sword manual है, जो कि ईस्टर्न एम्परर टाई ने बनाया था। जो ईस्टर्न एम्परर टाई है वो थ्री थाउजेंड डिवाइन डाउस को मर्ज करना चाहता था स्वॉर्ड डिवाइन एबिलिटी में, और एक ट्रुथ स्वॉर्ड को बनाना चाहता था, पर वो फेल हो गया। पर जो रीज़न था फेलियर का वो यही है कि मर्ज नहीं हो पाता था, मतलब डिवाइन डाउस। लूजंग सोच रहा होता है कि incomplete merging Dao energy sword manual, इसमें डाओ मर्जिंग की पावर चाहिए, ये तो सबसे ज़्यादा सूटेबल स्वॉर्ड मैनुअल है मेरे लिए। फिर उसके बारे में और बताया जाता है कि ऐसे तो ये ईस्टर्न एम्परर टाई का काम है, कुछ ज़्यादा उसने मेहनत की थी इसे बनाने के लिए, पर ये अभी भी इनकम्प्लीट है। जो प्राइस है वो one point five million divine crystals हैं। लूजंग बोलते हैं मैं इसे लेना चाहता हूँ। इन बोलते क्या ये डाओ डिवाइन एबिलिटी है, इसमें कोई भी ट्रू मीनिंग ऑफ डाओ नहीं और ये इनकम्प्लीट है। लूजंग बोलता है मुझे पता है। तभी आवाज़ जो होती है वो बोलती है क्या तुमने कभी डाओ डिवाइन डाओ को मर्ज किया है? लूजंग बोलता है हाँ मैं डाओ मर्जिंग के रास्ते पे चला हुआ हूँ, तो ये स्वॉर्ड मैनुअल सबसे ज़्यादा सूटेबल है मेरे लिए। वो आवाज़ बोलती है तो इंटरेस्टिंग है, तुम कुछ ज़्यादा यंग हो और तुम ये बोल रहे हो कि तुम डाओ मर्जिंग के रास्ते पे चले हुए हो, या तुमने तीन या पांच डिवाइन डाउस को मर्ज किया है? अगर तुम स्वॉर्ड मैनुअल को इसको कल्टीवेट करना चाहते हो तो तुम्हें फाइव हंड्रेड डिवाइन डाउस को मर्ज करना पड़ेगा एटलीस्ट। लूजंग बोलते है सिर्फ फाइव हंड्रेड डिवाइन डाउस, क्या ये काफ़ी है? लूजंग सभी दिखा देता है, मतलब जितने भी उसने थ्री थाउजेंड मर्ज किए होते हैं। वो आवाज़ पहले चुप होती है, फिर हंसते हुए बोलती है ये काफ़ी है, अगर तुम इसे बुक को लेना चाहते हो तो ले सकते हो। लूजंग बोलते है शुक्रिया। लूजंग ऐसे चला होता है ऊपर की तरफ और वो लाइट के पिलर के पास ही पहुंच जाता है, उस मैनुअल के पास ही। वो आज बोल रही होती है कि true meaning of eternal sword के बारे में है। पुराने टाइम पे काफ़ी ज़्यादा लोग ट्रू मीनिंग ऑफ नेचर को प्रैक्टिस करते थे, पर ईस्टर्न एम्परर टाई था, उसने अपनी स्वॉर्ड को यूज़ किया सी ऑफ ट्रू मीनिंग को क्रॉस करने के लिए और अदर शोर में पहुंचने के लिए। और ये जो संस्कृत लिखी हुई है इस पेज के ऊपर, जो कि येलो पेपर है, वो अदर शोर से फैलाई गई है। इन बोल रही होती है ऐसा लग रहा है कि ये true meaning of eternal sword eastern emperor Tai ने लिखी है। वो आज बोल रही होती है कि जो थर्टीन ट्रू मीनिंग्स है वो उन एक्सक्लूसिव बींग्स ने बनाए हुए हैं, हमारे पास इतना दिमाग थोड़ी होगा। जो बाहर की दुनिया है वो सिर्फ ऐसे ही बातें फैलाती है, पर बात यह है कि जो ईस्टर्न एम्परर टाई है वही ट्रू मीनिंग को इस वर्ल्ड में लाया है। मतलब एक्चुअल में इन्होंने बनाया नहीं है पर डिस्कवर किया, ऐसा रख लो तुम। अदर शोर में घूमते घूमते उन्होंने इसे पाया और फिर अपने वर्ल्ड में फैलाया। लुजंग सोच रहा होता है एलूसिव बीइंग्स ये उन क्रिएचर्स की बात हो रही है जो अदर शोर में रहते हैं क्या? लुजंग बोलता है तो कितनी ज़्यादा कीमत है इस येलो पेपर की? आवाज़ बोलती है कि टेन मिलियन डिवाइन क्रिस्टल्स एक दिन के लिए तुम बोरो करना चाहते हो तो। लुजंग बोलता है टेन मिलियन डिवाइन क्रिस्टल्स और मैं सिर्फ इसे बोरो ही कर सकता हूँ। वो आवाज़ बोल रही होती है तो जो ईस्टर्न एम्परर टाई है उसने पूरे entire true meaning of eternal sword को डिकोड कर दिया था, पर फिर भी कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन है इस येलो पेपर के ऊपर। अगर कोई इसे डिसाइफर कर पाएगा तो दस मिलियन नहीं हंड्रेड मिलियन की कीमत भी हो सकती है इस पेपर की। इन बोल रही होती है कि कोई भी इतने ज़्यादा सालों में से डिसाइफर नहीं कर पाया, ईस्टर्न एम्परर टाई भी नहीं, मेरे ओपिनियन में इम्पॉसिबल है इसे डिसाइफर करना। तभी शुआंग वहाँ पे आती है और लुजंग को आवाज़ लगाती है। लुजंग बोलते है जाओ शुआंग तुम यहाँ पे क्या कर रही हो? शुआंग बोल रही होती है कि मैं ये पूछना चाहती हूँ तुमसे कि तुम थर्ड फ्लोर में क्या कर रहे हो ट्रू मीनिंग स्वॉर्ड पेविलियन में? जो प्राइजेज है यहाँ पे स्वॉर्ड मैनुअल्स की वो कुछ ज़्यादा ही हैं, अगर तुम चाहते हो तो मैं आंट पिंक को बोलूँगी तुम्हारे लिए कॉपीज बनाने के लिए। इन सोच रही होती है सुप्रीम स्वॉर्ड मैनुअल्स कॉपी भी बन सकती है उनकी, ये गर्ल तो कितनी लाइटली बात कर रही है इन चीज़ों के बारे में, इसकी आइडेंटिटी क्या है। तभी वो जो आवाज़ होती है वो बोलती है कि किसकी हिम्मत है मेरे ट्रू मीनिंग स्वॉर्ड पेविलियन में आने की, कौन इतने ज़्यादा घमंडी तरीके से बातें कर रहा है। जाओशांग बोलती है ठीक है मजाक करना बंद करो अंकल क्विंग, या तुम भूल गए मुझे। तभी एक इंसान वहाँ पे आ जाता है, बोलता है जाओशांग तुम क्या कर रहे हो ड्रैगन सिटी में टाई माउंटेन के अलावा, तुम्हें वहाँ पे प्रैक्टिस नहीं करनी चाहिए थी। जाओशांग बोल रही होती है मैं किसी इंसान को कुछ डिलीवर करने के लिए आई हूँ। जाओशांग लूजंग को वो टोकन दे देती है। लूजंग सोच रहा होता है ये पक्का ही वो रिवॉर्ड है जो माउस ने दी है मुझे, ये तो जल्दी आ गया। लूजंग बोलते शुक्रिया यहाँ तक आने के लिए। जाओशांग बोल रही होती है कुछ ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम नहीं थी, मुझे बता दो तुम्हें कौन सी बुक पसंद है, और ऊपर से मैंने ट्रू मीनिंग की एक बुक तुम्हारे लिए पिक की है पर तुम्हें देना मैं भूल गई। जो क्विंग होता है वो बोल रहा था जाओशांग अगर कॉपी भी होगी सुप्रीम स्वॉर्ड मैनुअल की टाउ माउंटेन में, पर ये ड्रैगन सिटी तुम ऐसा नहीं कर सकते यहाँ पे। जाओशांग बोल रही होती मैटर नहीं करता है, अगर सुप्रीम वन हेवनली पैलेस ने ब्लॉक नहीं किया होता तो जो मेरी ग्रैंड माँ है उसने ओरिजिन स्वॉर्डमैनशिप इसे दे दी होती, जो कि डायरेक्टली सिर्फ मतलब डायरेक्ट डिसिपल्स ही लर्न कर सकते हैं। ये सुन के यिन और किंग दोनों हैरान हो जाते हैं। किंग सोच रहा होता है कि ये इंसान तो ज़रा भी सिंपल नहीं है। वो बोल रहा होता है चलो देखते हैं टाइम माउंटेन के लिए जितनी भी ये सुप्रीम स्वॉर्ड मैनुअल्स हैं मैं ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट पे दूंगा, कैसा रहेगा ये? जाओशांग बोल रही होती है नहीं एटलीस्ट सिक्सटी परसेंट तो दो, और जो भी चीज़ें हैं ड्रैगन सिटी के ट्रू मीनिंग स्वॉर्ड पेविलियन में फोर्टी परसेंट देने पड़ेगा तुम्हें। किंग बोल रहा होता है ये, वो बोलता है ठीक है मैं लॉस में बेच रहा हूँ आज। लुजंग भी उसे शुक्रिया बोल देता है। वो बोल रहा होता है कि और साथ में मुझे nine flash lighting splitting swordsmanship भी चाहिए, लाइट स्प्लिटिंग। लुजंग सोच रहा होता है ये जो सुप्रीम स्वॉर्ड कोड है ये पावरफुल है, अगर मैं अदर शोर के ऊपर रिलाई भी नहीं करूँ तो, मतलब टोकन के ऊपर, तो मैं इसे अभी के लिए रख लेता हूँ। क्योंकि बोल रहा होता है two supreme sword manual three point two million crystals हैं इसके डिस्काउंट के बाद फोर्टी परसेंट। लुजंग सोच रहा होता है जो एयर माउस क्लैन उन्होंने मेरे को फिफ्टीन मिलियन डिवाइन क्रिस्टल दिए हैं, फोर्टी परसेंट डिस्काउंट है तो चलो ठीक ही है। फिर हमें कुछ टाइम के बाद का सीन दिखाई देता है फर्स्ट फ्लोर का। किंग सोच रहा होता है ये इंसान तो कुछ ज़्यादा ही लालची है। लुजंग जाते हुए बोल रहा होता है फ्लैग मास्टरीन शुक्रिया तुम्हारी हेल्प के लिए स्वॉर्ड मैनुअल्स को चूज करने के लिए। इन बोल रही होती है कुछ भी नहीं है, ये जो सेवेंटी और एटी कॉपीज़ हैं, ये काफ़ी होंगी तुम्हारे डिसिपल्स के लिए कुछ टाइम के लिए। तो वो इंसान वहाँ पे होते हैं मतलब वही Luo Zhang के दुश्मन। उसका डिसिपल बोल रहा होता है कि क्या हमारा यंगेस्ट फ्लैग मास्टर उसने स्वॉर्ड मैनुअल को चूज़ किया इतने ज़्यादा सीरियस मैनर में। Luo Zhang सोच रहे होते वांग जायो और जाओ हाओ जाओ एक फ्लैग मास्टर नहीं है तो ये ऐसे कैसे ड्रैगन सिटी में आ गया? जाहू श्वांग को नोटिस करता है जल्दी से उसके पास आ जाता है। वो बोल रहा था मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि तुम्हारे पास इतने ज़्यादा सुंदर लड़की है तुम्हारे फ्लैग के अंडर। वो बोल रहा होता है लिटिल गर्ल Luo Zhang मरेगा ही, उसका कोई फ्यूचर नहीं है, तुम उसे फॉलो मत करो। मेरी टीम में क्यों नहीं आते तुम? तुम्हारा फ्यूचर फिर कुछ ज़्यादा ब्राइट हो जाएगा। श्वांग बोल रही होती है तुम्हें ज्वाइन करूँ, क्या तुम क्वालिफाइड हो? जाहू बोल रहा होता है कि हमारे जो मास्टर वांग है वो लीग मास्टर जल्दी बन जाएंगे और मैं उनका मतलब फ्लैग मास्टर बन जाऊंगा जैसे मैं अदर शोर में पहुंचूंगा। तो जब टाइम आएगा मैं तुम्हें सपोर्ट करूंगा, तुम भी फ्लैग मास्टर बन सकते हो, इस अच्छी अपॉर्चुनिटी को मिस मत करो। जाओ शांग बोल रही होती है मैं ज़रा भी इंटरेस्टेड नहीं हूँ, यहाँ से दफा हो जाओ। जाओ बोल रहा होता है तो तुम चीज़ें मुश्किल बनाना चाहते हो, ऐसे तो हम ड्रैगन सिटी के अंदर कुछ नहीं कर सकते, पर जब ड्रैगन सिटी की बाहर की बात आएगी। जाओ शांग नहीं सुनती है उसकी और अपनी स्वॉर्ड से उसके हाथ को कट कर देती है। Luo Zhang सोच रहा होता है इतने ज़्यादा फास्ट फॉरवर्ड स्किल्स इसने एक्चुअली में अपने ट्रू मीनिंग को और डिवाइन एबिलिटी को इतने ज़्यादा खतरनाक तरीके से रिफाइन किया और लर्न किया है। वांग जायो बोल रहा होता है तुम्हारी इतनी हिम्मत, तुम ड्रैगन सिटी के अंदर फाइट कर रहे हो, तो मैं सिटी लॉर्ड के बिहाफ में ऑर्डर को मेंटेन करूंगा यहाँ पे। इन बोल रही होती है वांग जायो अगर तुम मरना नहीं चाहते तो रुक जाओ। वांग जायो बोल रहा होता है तुम्हारी इतनी हिम्मत, तुम मुझे रोकने की कोशिश कर रही हो। वो श्वांग की तरफ अटैक करने लग पड़ता है। इन सोच रही होती है सही नहीं है, कुछ ज़्यादा फास्ट है। सो गाइज ये एपिसोड इतना था, मुझे पता है छोटा सा थोड़ा चैप्टर्स दो ही आए थे। अब नेक्स्ट आता है तो मैं करता हूँ उसे भी एडिट। तब तक मिलते हैं। आप दूसरे चैनल पे जाओ, मतलब डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस पर क्लिक करो और उसे सब्सक्राइब करो। तब तक मिलते हैं आपसे नेक्स्ट एपिसोड में। बाय।